Hello, welcome to study circle. अगर आप झारखंड टेट मेंस सहायक आचार्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर BPSC का जो है PGT POLITICAL SCIENCE का तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है। आज हम लोग क्लास 11th स्टैंडर्ड का जो है POLITICAL SCIENCE का चैप्टर 7 राष्ट्रवाद को पढ़ेंगे। इस वीडियो में मैंने इस चैप्टर के जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है और नोट्स है एज ए समरी वे में इसको बनाने का कोशिश किया है। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और जो अपना सुझाव है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसके जो है और भी वीडियो जो है आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज पढ़ते हैं राष्ट्रवाद। तो सबसे पहला जो सवाल उठता है कि राष्ट्रवाद क्या है। तो राष्ट्रवाद क्या है कि सामान्यतः अगर जनता की राय ले तो इस विषय में राष्ट्रीय ध्वज, देशभक्ति, देश के लिए बलिदान जैसी बातें सुनेंगे। और दिल्ली में गणतंत्र दिवस की परेड जो है वो भारतीय राष्ट्रवाद का जो है एक विचित्र प्रतीक है। राष्ट्रवाद पिछली दो शताब्दियों के दौरान एक ऐसे सम्मोहक राजनीतिक सिद्धांत के रूप में उभर कर सामने आया है जिसने क्या है कि इतिहास रचने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। इसने अत्याचारी शासन से आज़ादी दिलाने में सहायता की है और साथ ही क्या हुआ है कि ये विरोध, कटुता और युद्धों की वजह भी रहा है। राष्ट्रवाद क्या है कि बड़े-बड़े साम्राज्यों के पतन में भी भागीदार रहा है और 20वीं शताब्दी की शुरुआत में यूरोप में क्या है कि ऑस्ट्रियाई, हंगरियाई और रूसी साम्राज्य था। इसके साथ एशिया और अफ्रीका में भी क्या हुआ कि फ्रांसीसी, ब्रिटिश, डच और पुर्तगाली साम्राज्य के बंटवारे के मूल में जो कारण था वो राष्ट्रवाद ही था। इसी के साथ राष्ट्रवाद ने 19वीं शताब्दी में यूरोप में कई छोटी-छोटी रियासतों के एकीकरण से बृहत्तर राष्ट्र राज्यों की स्थापना का मार्ग दिखाया है। राष्ट्र तथा राष्ट्रवाद में क्या अंतर है अगर इसके बारे में पढ़ेंगे तो राष्ट्र जो है तो राष्ट्र के सदस्य के रूप में हम अपने राष्ट्र के अधिकतर सदस्यों को प्रत्यक्ष तौर पर ना कभी कभी जान पाते हैं और ना ही उनके साथ क्या है वंशानुगत संबंध जोड़ने की जरूरत पड़ती है। फिर भी राष्ट्रों का क्या है वजूद है, लोग उनमें रहते हैं और उनका सम्मान करते हैं। वहीं राष्ट्रवाद क्या है तो राष्ट्र काफी हद तक क्या है कि एक काल्पनिक समुदाय है जो अपने सदस्यों के क्या है कि सामूहिक यकीन, इच्छाओं, कल्पनाओं, विश्वास आदि के सहारे एक धागे में गठित होता है और ये कुछ क्या है विशेष मान्यताओं पर आधारित होता है जिन्हें लोग क्या कहते हैं उस पूर्ण समुदाय के लिए बनाते हैं जिसे वो अपनी पहचान बनाए रखते हैं। राष्ट्र के विषय में क्या-क्या मान्यता है तो सबसे पहले जो है कि साझे साझा विश्वास जो है तो साझा विश्वास में क्या होता है कि एक राष्ट्र का अस्तित्व तभी बना रहता है जब उसके सदस्यों को ये विश्वास हो कि ये क्या है कि ये एक दूसरे के साथ है। दूसरा है कि इतिहास, व्यक्ति अपने आप को एक राष्ट्र मानते हुए उनके अंदर अधिकतर स्थायी ऐतिहासिक पहचान की भावना होती है। देश की स्थायी पहचान का ढांचा पेश करने हेतु ये क्या करते हैं कि किंवदंतियों, स्मृतियों तथा ऐतिहासिक इमारतों तथा अभिलेखों की रचना के जरिए स्वयं राष्ट्र के इतिहास की बोध की क्या है रचना करते हैं।
भूक्षेत्र, तो किसी भूक्षेत्र पर काफी हद तक साथ साथ रहना एवं उससे संबंधित साझे अतीत की स्मृतियां जनसाधारण को एक सामूहिक पहचान का जो है अनुभव कराती है। जैसे कोई इसे मातृभूमि या पितृभूमि कहता है तो कोई पवित्र भूमि। तो इसे ये क्या है हमारा भूक्षेत्र के बारे में है। चौथा क्या है कि साझे राजनीतिक विश्वास। जब राष्ट्र के सदस्यों की इस विषय पर एक क्या है साझा दृष्टि होती है तो कि ये कैसे राज्य बनाना चाहते हैं, शेष तथ्यों के अतिरिक्त ये धर्मनिरपेक्षता, लोकतंत्र और उदारवाद जैसे मूल्यों और सिद्धांतों को स्वीकार करते हैं, तब ये राष्ट्र विचार क्या है कि राष्ट्र के रूप में उनकी राजनीतिक पहचान को स्पष्ट करता है। और पांचवी जो है वो है साझी राजनीतिक पहचान। व्यक्तियों को एक राष्ट्र में बांधने के लिए क्या है कि एक समान भाषा, जातीय वंश परंपरा जैसी सांस्कृतिक पहचान भी आवश्यक है। ऐसे हमारे विचार, धार्मिक विश्वास, सामाजिक परंपराएं क्या है तो वो साझे हो जाते हैं। और वास्तव में लोकतंत्र में किसी खास नस्ल, धर्म या भाषा से संबद्धता की जगह एक मूल्य समूह के प्रति निष्ठा की जो है वो आवश्यकता होती है। राष्ट्रीय आत्मनिर्णय क्या है? तो सामाजिक समूह से राष्ट्र अपना क्या है कि शासन स्वयं करने और अपने भविष्य को तय करने का अधिकार चाहते हैं। दूसरे शब्द में वे आत्मनिर्णय का अधिकार चाहते हैं और इस अधिकार के तहत राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से मांग करता है कि भिन्न राजनीतिक इकाई या राज्य के दर्जे को मान्यता एवं स्वीकृति दी जाए। उन्नीसवीं सदी में यूरोप में एक संस्कृति, एक राज्य की मान्यता ने जोर पकड़ा और फलस्वरूप क्या हुआ कि वर्साई के संधि के बाद विभिन्न छोटे एवं नव स्वतंत्र जो राज्यों का जो है उनका गठन हुआ और इसके कारण राज्यों की सीमाओं में भी जो है वो परिवर्तन हुए और बड़ी जनसंख्या बड़ी जनसंख्या का जो है वो विस्थापन हुआ, यानी कि बहुत बड़ी संख्या में जनसंख्या का विस्थापन हुआ। और इसमें क्या हुआ कि कई लोग सांप्रदायिक हिंसा के भी जो है वो शिकार हुए थे। इसीलिए क्या है कि यह निश्चित करना मुमकिन नहीं हो पाया कि नवनिर्मित जो राज्यों में मात्र एक ही जाति के लोग रहे, क्योंकि वहाँ क्या है कि एक से ज़्यादा नस्ल और संस्कृति के लोग रहते थे। और आश्चर्य की बात यह है कि उन राष्ट्र राज्यों ने जिन्होंने संघर्ष के बाद स्वाधीनता प्राप्त की, किंतु अब ये क्या है कि अपने भू क्षेत्रों में राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के क्या है अधिकार की मांग करने वाले अल्पसंख्यक समूहों का जो है वो खंडन करते हैं। आत्मनिर्णय के आंदोलनों से कैसे निपटे? तो समाधान जो है नए राज्यों के गठन में नहीं, बल्कि वर्तमान राज्यों को ज़्यादा लोकतांत्रिक और समतामूलक बनाने में है। समाधान है कि भिन्न भिन्न सांस्कृतिक और नस्लीय पहचान के लोग जो है देश में समान नागरिक तथा मित्रों की तरह सह अस्तित्व पूर्वक रह सके। तो ये जो रीजन है कि ये आत्मनिर्णय के आंदोलन से निपटने का तरीका है। अब हम लोग पढ़ेंगे कि राष्ट्रवाद तथा बहुलवाद में क्या डिफरेंस है, यानी कि नेशनलिज्म और मेजोरिटेरियनिज्म जो होता है उसमें क्या डिफरेंस होता है। तो एक संस्कृति एक राज्य के विचार को त्यागने के बाद लोकतांत्रिक देशों ने क्या है कि सांस्कृतिक रूप से अल्पसंख्यक समुदायों की पहचान को स्वीकार करने तथा सुरक्षित करने के तरीकों की शुरुआत की है।
भारतीय संविधान में भाषाई, धार्मिक एवं सांस्कृतिक अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के लिए व्यापक प्रावधान है और यद्यपि अल्पसंख्यक समूहों को क्या है कि मान्यता एवं संरक्षण प्रदान करने के बावजूद कुछ समूह जो है वो पृथक राज्य की मांग पर अड़े रहे। तो क्या है कि ऐसा हो सकता है और ये विरोधाभासी तथ्य होगा कि जहाँ वैश्विक ग्राम की बातें चल रही हैं, वहाँ अभी भी क्या है कि राष्ट्रीय आकांक्षाएं विभिन्न वर्गों और समुदायों को क्या है कि उद्वेलित कर रही है। इसके समाधान के लिए क्या इस संबंधित देश को विभिन्न वर्गों के साथ उदारता एवं दक्षता का परिचय देना होगा और साथ ही असहिष्णु एक जातीय स्वरूपों के साथ जो है वो कठोरता से पेश आना होगा। तो इस चैप्टर में जो है कुछ ऐसे भी है जैसे राष्ट्रवाद की जो थ्योरी है, इसमें जैसे रविंद्र ठाकुर का नाम प्रमुखता से आता है, उन्होंने राष्ट्रवाद को क्या है कि उसके समालोचना की है और वहाँ पे उन्होंने एक कॉलम भी लिखा है। तो यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि राष्ट्रवाद जो है हमारा अंतिम आध्यात्मिक मंजिल नहीं हो सकता। मेरी शरण स्थली तो मानवता है और मैं हीरो की कीमत पर शीशा नहीं खरीदूंगा और जब तक मैं जीवित हूँ देशभक्ति को मानवता पर कदापि विजय नहीं होने दूंगा। और ये रविंद्रनाथ ठाकुर ने कहा था और वे औपनिवेशिक शासन के विरोधी थे और भारत की स्वाधीनता के अधिकार का दावा करते थे। वे महसूस करते थे कि उपनिवेशी को उपनिवेशों के ब्रितानी प्रशासन में मानवीय संबंधों की गरिमा जो है बरकरार रखने की गुंजाइश नहीं है और ये एक ऐसा विचार है जिसे ब्रितानी सभ्यता में भी जो है स्थान मिला है। टैगोर जो है वो पश्चिमी साम्राज्यवाद का विरोध करने और पश्चिमी सभ्यता को खारिज करने के बीच फर्क करते थे और भारतीयों को क्या है कि अपनी संस्कृति और विरासत में गहरी आस्था होनी ही चाहिए, लेकिन उन्हें बाहरी दुनिया से मुक्त भाव से सीखने और लाभान्वित होने का प्रतिरोध नहीं करना चाहिए। टैगोर जिसे देशभक्ति कहते थे, उसकी समालोचना उनके लेखन का जो है स्थायी विषय था। वे देश की स्वाधीनता आंदोलन में मौजूद संकीर्ण राष्ट्रवाद के जो है वो कटु आलोचक थे। उन्हें भय था कि तथाकथित भारतीय परंपरा के पक्ष में पश्चिमी की खारिजी का विचार यहीं तक सीमित रहने वाला नहीं है। ये अपने देश में मौजूद ईसाई, यहूदी, पारसी और इस्लाम समेत तमाम विदेशी प्रभावों के खिलाफ आसानी से आक्रामक भी हो सकता है। तो ये जो था, ये रविंद्रनाथ टैगोर के जो है उनके विचार थे। तो ये चैप्टर्स के जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं और नोट्स हैं वो मैंने इस वीडियो में बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और बाकी और भी जो वीडियो है आप प्लेलिस्ट में जाकर देखिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।